साथिक नगर फैडिल भी एरिया सेंट जोजफ चर्च के बाहरा मजूद है कोई दिन पहले हम आया थे तो चर्च मसमार किया जा रहा था आज एक हिसे से ज्यादा जोए चर्च मसमार किया जा चुका है इस वद वह वह बिजली मुंत का हो चुकी थी और उसके बार लाइटिंग का और इसका निजाम नहीं तहला है कि देखने में आरहा कि मुतबादल बंदबस किया हुआ बिजली का और इबादत भी हुई और लोगों के लिए बात करते हैं यह संट जोजफ चर्च जो है यह आज तमीर शुदा नहीं है बहुत पराना है और यहां से अगर आप दिखा सकें तो यह कमस कम सौव फिट दूर है नाले से लेकिन यहां पर रोड भी बनाया जा सकता था फुटबाद भी बनाई जा सकती ज लेकिन अब जहां तक चर्च टूटा हुआ है इससे आगे मजीद निशान लगा हुआ है अंदर को नजर आ रहा है तो बात यह है कि जब लोगों की घर टूटते हैं तो लोगों के सेंटमेंट जजबात और होते हैं लेकिन किसी भी डिलिजन के जब वर्शिप प्लेस टू रहे हैं उनका भी अतराम नहीं है यह अगर नाले की उपर होती तो हम लोग बात नहीं करते कि ठीक है वो नाले की जब में आ रही है यह तो नाले से काफी दूर वाक्य है और नजर आती है इस चर्च के इलावा भी दो तीन चर्च और टूटे हैं और ठीक है हम यह कहते हैं पंदरा फिट रोड चाहिए, पांच फिट ये चाहिए, हमें फुट पाथ चाहिए, उसके बाद लोग 20 फिट के बाद लोग अपना घर बना ले, लेकिन यहां तो दो तीन निशान लगाए गए हैं, लोगों को पते ही नहीं है कि कब किसका घर मतासर होगा, एक दफा आते है दूसरी दफा आते हैं, दूसरे निशान पर तोड़ते हैं, और लोग जो हैं वो परिशान हैं कि लोग कहां जाएं, यह वो तबका है जो कम आमदनी वाला तबका है, इनके पास कोई और मतबादल है नहीं, यह कहीं और जा नहीं सकते हैं, कहीं और रह नहीं सकते हैं, इनक तो कहा गया है कि हमने इनको 15,000 रुपे पर मंथ के असाब से चेक दिया है रेंट के लिए लेकिन हमारा यह कहना है कि यहां बहुत सारे ऐसे केसिज हैं जिनके पास शनाती कार्ड नहीं है और उनके बैंक अकॉंट नहीं है आप कैसे उनको पैसे दे सकते हैं फिर जो आपने ठाओन सर्वे किया है उस ठाओन सर्वे में आपने चेक लिएप एक आईडी की लियाद पर आपने नीचे उसी बिल्लिंग में चार इते सब्सटा। यारी एक्सप्रेस वे में आपने एक बिल्डिंग में चार शादी शुदा बाई रहते थे तो आपने उनको उस वक्त असी हजार रुपे फी फैमिली और एक असी गज का प्लाट दिया था यहां आपने टोटल कोई चीज देने को तियार नहीं है तो फिर फिर यह कहते हैं कि यह रेंट है जो हमने दो साल के लिए चार एक साथ में देंगे 15,000 रुपे पर मंत के हसाब से अब जिनकी एक आईडी है उसमें चार बाई रहते हैं वो किसी भी जगा दूसरी जगा जाएंगे तो बाकी तीन क्या करेंगे बच्चों की तालीम मुतासर हो रही है इन दिनो है कि हमारे जो हुकमरा हैं हमारे जो दोस्त हैं वो बात ही नहीं सुनते इन लोगों का रोजगार करीब नौर्फ नाजमबाद में या गुलबर्ग के इलाकों में जाके ये मेनत करते थे मज़ूरी करते थे वहां रोजगार वबस्ता था वो रोजगार खतम हो चुका है य किये जो स्माजी रिष्टें इस इसलाके से जो माशी रिष्टें इसे माशी रिष्टें एंगे, स्यासी पार्टि산 बात यहीं करते इंके, अपके स्वोटर तो हुट जाईज साय जW आपने इन से वोट लिया, आज इनकी रिष्टप्सित नजायश हो गई, आपके क्योंप तो इसलिए हमारा यह कहना है कि लोगों के साथ बैठें, लोगों के साथ बात करें, जिस तरह आपने कटी पहाडी पे, खासा हील पे, लियारी एक्सप्रेस वे में, जिस तरह आपने न्यू प्रिटी स्ट्रीट, एमजिना रोड पे, लोगों को मतबादल दिया, इन कम आमद इनके पास कुछ और है नहीं, तो पहले बात है कि तमाम दुनिया में, अगर मौजब दुनिया में देखें, तो रियासत का काम है रोजगार महया करना, रियासत का काम है शल्टर महया करना, लेकिन हमारी यह वो बदकिस्मत रियासत है कि यहां पर इस वक्त जो मौजूदा हकومत है वे ना तो लोगों को रोजगार दे पारे हैं और ना हीơnों को मजीद शल्टर कराची में हर साल जो है वो आसी से नवे हजार घड़ों की जडूरत पड़ती है हर साल जो है वो यहां पर जिन घरों की जड़ोत पड़ती है हकومت کوئی سکیم नहीं बनाती अच्छा फिर उसके बाद वो लोग जो है वो गरीब तपका जादा है वो लोग फिर इन्ही नालों और इन्ही जगाओं पर आके बसते हैं जब यहां पर बसते हैं तो यही हकुमती इदारे हैं कि जो इनको लीज भी देते हैं यही हकुमती इदार प्रक्षटड भी है आज आप देखें कि रियासत ने इतनके घर चुन लिये इनसे इनके रोजगार चुन लिये इस वक्त यहां जो बच्चे हैं आप देखें वो हजारों की तादाद में बच्चे जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं वो स्कूल कप जाएंगे और कैसे करेंगे हकूमत ने पहले जो है इनको नवे हजार रुपए के चेक देने का ऐलान किया लेकिन जो है वो अदालती फैसले के बाद उन्होंने इस पर भी इंकार कर लिया कि यह यहां नाजाइस काबिस थे लहाजा आप इनको यह पैसे भी नहीं मिलेंगे अब आप मुझे बता के यह जो सामने आप घर देखें इसमें आपको नजर आ रहा होगा कि ओपर किचन का समान जो है वो बाहर पड़ावा है इसका मतलब यह हुआ किचन खतम हो गया है नीचे देखिए इनका वाश रूम जो है वो इनका नहीं रहा अब यहां पर बहुत सारे लोग हैं जिनके एक कमरा बचा है और आदा कमरा बचा है अब वो लोग जो हैं वाश रूम कहां इस्तमाल कर रहे हैं वो लोग पानी कहां से ला रहे हैं उनकी टैंकियां तूट गई हैं उनके पास किचन नहीं हैं उन लोगों के पास रहने की जगा नहीं हैं कुछ लोग तो मुकमल तोर प हप हमें पैसे नहीं देंगे तो उनके दुबारा हा के निशान लगा रहा हैं रही रियासत ने कई दफ़ा कमिट किया उनके वुजराने कई दफ़ा कमिट किया कि हम 30 फुट जगा ले रहे हैं लेकिन अगर आफ फीता लेकर खुद ना पें तो तो ये कहीं से 60 फुट है, कहीं से 50 फुट है, अचा लोगों ने फिर भी इस सब बात को मानने के बाद जब लोगों ने अपनी कच्ची पक्की दिवारें उठा ली हैं, तो ये दूसरी और तीसरी दफा के फिर निशान लगा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये लोगों को खौफजदा कर रहे हैं, लोगों को बेरोजगार कर रहे हैं, बच्चों को तालीम से महरूम कर रहे हैं, लोगों की जो मजबी अबादत गाहें हैं, जिसको आइनी तहफूज हासल है, उन मजबी अबादत गाहों को इन्होंने मसमार किया, उसमें मसाजद भी हैं, उसमें चर्च भी हैं उसमें दीगर जो हैं वो मसारात भी हैं आप देखें कि जो लोगों के घर तोड़ रहे हैं ये उनको मुतबादल नहीं दे रहे हैं ये जिन लोगों को यहां से बेगर कर रहे हैं उनको किसी किसम का मुतबादल ना तो प्लॉट दिया जा रहा है और नहीं जो ह हैंगे । लैंड ग्रैबर्स आपको नज़र आएंगे क्रोडों और अर्बों रूपे की सरकारी जमीने हडब करते ये सारे नज़र आएंगे लेकिन इनहीं नज़रा आता तो ये विचारा जो 30 और 40 गज़ के घर पे रह रहे रहा है इन्हें ये नज़र नहीं आता क्रियास के और ये जो लोग हैं ये गरीब हैं इनके पीछे आने वाला कोई नहीं है अच्छा आप लोगा सीवल सोसाइटी से तालोक है देख रहे हैं कि बहुत जादा खवातीन बेपरदा हो चुकी है उनके घर उनके दरोदिवार टूचुका है ने परदगी की बात भी नह किया जाता कहीं ट्रांसफर करवाया जाता अब देखें आब बात रूम लोगों का तोड़ दी हैं तो कि किसी नहीं नहीं सोचा कि और तो यह ओड़तें कहां जाएंगी बात रूम करने के लिए बहुत यह खाने तोड़ दी हैं आपके सामने था कि वह खातुन तूटी करना चाहिए कि यह और तोड़ दें आप इनको सही अगर कानूनी है हम जिसक अमल दखल नहीं है हमारा लेकिन हम यहीं कहेंगे हमें सबसे जादा फिकर ओड़तों की है कि इन ओड़तों का क्या फुस्विट करामस अब कैसे हैं आपने बड़ी प्रटिशने फाइल की है तो बहुत जादा गम वगुसा है लोगों में जो गम वगुसा है वो बिलकुल जाएज है मैं तो हैरान होता हूँ कि लोग सिर्फ जबानी गम वगुसे का इजार कर रहे हैं यह जो आते हैं जो जल्म कर रहे हैं यह काम जो है या फलस्तीन में हो रहा है जो इसराइली काब वो आके लोगों के इस तरह घर बिलडोज बिलडोज करते हैं या पिर यहां कराची में हो रहा या इस सुफ और दुनिया में कही ये तरीका इख्टियार नहीं किया आप लोगों को अगर मौका दें जहां दूसरी जगह दें तो यह अपना सारा लेके जाएं आप हेल्प करें उनको वो रीकंस्ट्रक्शन में कामा सकते तो यह तो विल्कुल ऐसा जुल्म है कि इसकी जितनी मदम्मत की जाए काम है और यह मैंने कह रहा हूं कि विल्कुल जो यहां इतना यहूदियों के खिलाफ इसराइल के खिलाफ भूला जाता है और कम वो ही कर रहे हैं अपने लोग यह etaहा है स्यासी जमात हैं उनकी नहीं सुक्ति हैं इस तरफ सवज्जों नहीं देरी तो यह बहुत बड़ा एक इंसानी अल्मिया जनब ले रहा है सिर्फ नाले की बात नहीं उरंगी नाले में महमुदाबाद नाले में तो लोग क्या करें लोग तो पीतने बेबास हो गए हैं कि अप अदलिया हो इंतदामिया हो जो भी हो वो गरीब लोगों को इनसान समझते ही नहीं वरना ये नहीं कर सकते हैं करें अब वो डिफेंस में जाके करें अभी जो है आपने देखा क्लिफटन में जो बेनजीर पार्क है उसका एक कॉर्णर कबदा हुआ है ना वो नहीं नजर आ यहां पर क्या क्या तमाशे होती है आपने क्लिफटन वाले में रोड पे दो तलवार से पहले एक हस्पताल था मीड मीड रीस हॉस्पिटल था वो एक अमैनिटी प्लॉट तकरीमन मुफ्त मिला था उनको जिन्हों ने बनाया था अब वो कैसे हुआ कि वो रातो रात उसको तब्दील कर दिया गया एक कमर्शिल प्लॉट में और वो हस्पताल गिरा दिया गया यह कहीं भी नहीं हो सकता था पर पता चला हुआ कैसे कंटॉन्मेंट की हुदूत को बढ़ाया गया उस हस्पताल को कंटॉन्मेंट एरिया में लेने पे और फिर उनका विल्डिंग पास हो गया यह इतना बड़ा जूर्म है यह कि लोगों को आप सेथ की सहुलत से महरूम कर रहें जो मुफ्त में मिला था इस मुनियाद पे कि लोगों को सेथ की सहुलत होगी उसको आपने अर्बों रुपै की कमर्शिल प्रॉपरटी में बदल दिया तो यही घर नजर आत चाहरी हैं उनके बराबर के हुकूक हैं यह तरीका जिन्हों ने इक्तियार किया उन तमाम हरामजादों के खिलाफ कारवाई होनी चाहिए इसकी कतन इजादत नहीं होगी और यह अदलिया जो अपना तमाशा बनाएगी अगर वो इन चीज़ों पर गोर नहीं करेगी क्यों दिया गया तो उन उन हरामियों को कोई पकड़ेगा तो मैं यह कहना चाहता हूं कि यह बिलकुल सेहूनियों वाला काम है और यह बंद होना चाहिए लोगों के साथ बैटके बात करनी है जूरी क्या है कि दोनों तरफ सड़क बने क्यों आप बनाना चाहते हैं और जब यह सबने पैसे लेकर यह जगा लोगों को घर बनाने दिया है अगर लीज के पेपर नहीं भी हैं तो पैसे लिये हुई ऐसे कोई बैटके गरी बाद में आके अपना घर बनाना शुरू करतेगा तो इसलिए यह सारे को फ़री तोर पे मुकमल तोर पे बंद करना चाहिए और इ कि जो इजत्माई मिफाद में ऐसी चीजें बनने की हैं जो सब के काम आती हैं और जिसके बगहर लोगों को तकलीफ होती उसके लावा कोई जवाज नहीं है किसी जगा पे घर किराने को लेकिन बगहर मतबादल दिये हुए किसी को हक नहीं चुआए और बुल्डोजर चला के चला जाएं तो ये बंद होना चाहिए और मैं तो लोगों से अपील करूँगा कि इनको ना तोड़ने दे इनकी मजामत करें जो आते हैं उनको पकड़ के बंद करें अपने पास ये जल्म है इस तरह की इजादत नहा हमारा आइन देता है नहा हमारा कानून देता है तो जो लोग ये फैसले कर रहे हैं, उनका कुछ सही तरह से इलाज लोगों को करना चाहिए। बहुत ज़्यादा लोग असलमें एतिजाज के लिए नहीं निकल ले बब कहा जाता है कि आवाम ताकत का सरच्छम हैं लेकिन ताकत ही चाहिए चूट चूट चूकी है। आप जब पिछली दवाए थे तो ये चूट टूप रहा था मस्मार के जा रहा था अब इबादत के लिए बच्छे भी आते हैं पूरा दिन चूगए ही लाके का एक बाहद अब चूट बच्छा था तो अब क्या सिचूचन है लोग अब भी आतें बादत के लिए और कितना म नुजब के लादत करवाने में हो जो है वो खासी खोशी नहीं थी मगर को संड़े है संड़े की इबादत जो है WOR02 मिन आर्संधी में और करने करवांगे के लिए में पियाया लोगभी जा लिकिन लोगों के दिल तूटे हुए थी ये मीटर कट चुका हरा हालब से बंदा ह पिजली का कैसे बंदोबस किया अब इसको डिए चको कर रहे जो इसाब बचली का इनतिजाम जो बिजली के लेक्टिक की तरफ से काटी नहीं घी मीटर लगा सा इसके बिल जो हे वह क्या जाता है और सारी चीजें जब करते सामने की दिवाज भाटकर पीछे कर दिया गया तो तो अपने जो बच्चा आ याँ पर एक भुला के तो उस से जो है वह एम जो सुिछ था उसको और झाल को कुई कट कर वाया ताके को जब मसमार किया जा रहा है तो उस में नुक्सान करना हो या कोई बच्चा उसे हाथ ना लगा दे इस वज़ए से बंद कर वाया था जैसे ये फ़तम हुआ फिर हमने थोड़ा सा उसे करके तो किया क्योंकि अबादत तो करनी ही थी ना अब मजीद महफूज बनाने के लिए क्या करेंगा मतलब लोग आते हैं जायरे किया चीज़ा लखे होती हैं चोरी ना हो जाए इसके लिए क्या बंदबास कर रहे हैं उसके लिए कोशिश यह कर रहे हैं कि फिल वक्त जब तक FWO वाले जो है वो अपना काम यहां पे नहीं श करते हैं क्टिंग करते हैं तो फिर वो वाल भी जाएगी फिर दुबारा से तकद्ध जवापमाल किया जाएगा तो इफिल वक्त इस वर जो हम कर रहे हैं वह यह करते हैं के जैसे आज अबादत कर लिए इबादत के बाद हम लोग अभी से यहां से बंद करेंगे सामने से कोई अंदर जाए ना और फिर हमारे एक बाई है आरिफ जो के यहां पे रात के गेराई में यहां चर्श में ही सोता है तांके कोई चोरी या कुछ ऐसा काम ना हो सके और ना ही कोई अंदर बसेरा कर सके आपका बहुत शुक्रिया लोगों में बहुत ज्यादा गम गुसा है सिर्फ इस इलाके की बात नहीं यहां न्यू कराची से लेके जिरो पॉइंट लागता बात तक तीन हटी तक इसी तरह की सुर्टहाले लोग बहुत ज्यादा परेशान है इलाके की बिजली नहीं है लोग दूसरे घरों में जाके जो वो खाना बना के लिया आते हैं गैस नहीं है वाश्रूम तक नहीं है और अब तक यह कोई हत्मी डेडलाइन या हत्मी तरीका कार नहीं बताया गया जिसकी वज़ासे आप देख रहे हैं कि चर्च की दिवार इसली नहीं बना पा रहे हैं कि अब तक कोई ऐसा बनोबस अब तक कोई ऐसा स्टेटमेंट ऐसी कोई कारकरदगी या काम नादर नहीं है जिसकी वज़ासे लोगं को ये लगें कि वो मुस्तक्बिल करीम में जाके कहीं महफूज मकाम पर जाके जिनकी गुजार सकेंगे अदालती हुकम इमतना के और नहीं इनकी दादरसी के लिए कोई दमाद समने आ रहे हैं